किसान भाईयो वाइट फ्ला यानी सफेद मक्षी आज देश के हर छोटे बड़े किसान की सर की दर्द बन चुकी है क्योंकि ये लगभग हर फसलों में लगता है और जिस फसल में लगता है उस फसल को पूरी तरह से बरबाद कर सकता है और अगर वाइट फ्ला का अटक फसलों में ज़्यादा दिनों तक रहता है तो इससे हमारी उपद 40-50% कम हो सकती है इसलिए आज की इस वीडियो में जानेंगे कि वाइट फ्ला के बज़े से हमारे फसलों को क्या-क्या नुक्सान पहुंचता है कैसे वाइट फ्ला हमारे फसलों को नुक्सान पहुंचता है और फिर जानेंगे वो कौन सी सबसे ज़्यादा एफेक्टिव कीट ना सक है जिसके इस्तमाल से वाइट फ्ला पूरी तरह से कंट्रोल होता है और क्या उसकी सही इस्तमाल करने का तरीका है मतलब किस तरह से उसका इस्तमाल करें कि हमें जादा से जादा फाइदा मिल पाएगा लेकिन उससे पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि वाइट फ्ला किस तरह से हमारे फसलों को नुक्सान पहुंचाता है तो देखो वाइट फ्लाय जो है ये एक प्रकार की रस्चू सकीट है ये पत्तों के नीचे लगती है और पत्तों में से क्लोरोफील चूशती है जिस बज़े से पत्तों में ब्लैक नोट बनने लगती है जो आगे चलके फंगस का रूप ले लेती है और सबसे बड़ी सरदर तो यह है कि यह आपके फसलों में भाइरस का बाहग भी होता है इस white fly के बज़े से हमारे फसलों में तरह तरह का भाइरस का आगमन भी होता है जैसे leaf curl, kossaba musik, golden musik, virus जैसे खतरनाक भाइरस हमारे फसलों में white fly के बज़े से आता है और इतने में white fly रुखता नहीं, ये आपके पत्तों पे honeydew छोर देता है, इससे और भी जो तरहा तरहा के रस्टूसक कीट है या अनकीट है, उनको आमंत्रन मिलता है, जिससे तरहा तरहा के कीटो का अटक आपके फसलों में होता है, और ये बहुती तेजी से अपना population भी फै जाता है, इसलिए जितना जल्दी हो सके white fly को control करना चाहिए, और ये आप कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको अपने खेतों में sticky trap लगाना चाहिए, जो blue sticky trap होती है, yellow sticky trap होती है, इससे क्या होता है, कि आपको white fly की life cycle break करने में मदद मिलता है, इससे आपको उनकी population growth को control करन में, इसलिए मैं आपको आज कुछ ऐसे कीटना सक के बारे में बताऊंगा, जिसको अगर मेरे बताएगे तरीके साप इस्तमाल करते हैं, तो आप white fly को पूरी तरह कंत्रोल कर सकते हैं, और एक बात की जिन कीटना सक के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, यसा नहीं कि कोई भी local company का दबाए उठा के spray कर दिया, तो इस list के पहले नमर पे जो कीटना सक है, उसके बारे में कहने से पहले कहना चाहूंगा कि अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हो, त चैनल को सब्सक्राइब करके बगल बाली बेल की घंटी भी दबा ले, ताकि ऐसे इखेती से जुरी वीडियो आपको मिलती रहे, तो इस list के पहले नमर पे जो कीटना सक है, वो है UPL का लेंसर गोल्ड, इसमें आपको डो टेकनिकल देखने को मिलेगा, पहला है SFA 50% और समलक 8%, यह systemic plus contact दोनों action में काम करता है, और अगर इसकी perfect dose की बात करें, तो प्रती एक लिटर पानी में लेंसर गोल्ड, दो ग्राम से धाए ग्राम लेके आप स्प्रेक कर सकते हैं, इससे आपको अच्छा result मिलेगा, प्रेविंटिम में अगर आप इसका इस्तमाल करते हैं, तो दोज थोड़ा कम रखेंगे, तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन दोज से धाए एमेल इसकी perfect dose है, यह white fly के साथ साथ स्थिप्स, एफिद, जैसीड, बॉल वर्म, इस्तिम बॉरर को भी control कर लेता है, अब इस list के दूसरे नमर पे जो कीटना सका आता है, व इसमें जो टेकनिका लाता है, वो है, एफिडो पाइरोपेन 50 ग्राम पर लिटर, यह white fly और एफिड के लिए बहुत ही घातक कीटना सक है, अगर इसकी perfect dose की बात करें, तो प्रती एक लिटर पानी में अगर आप सेफिना 2 ml घोल के स्प्रे करेंगे, तो आपको 100% result मिलेगा, अगर आप इसका इस्तमाल preventive में करना चाहते हैं, तो दोज थोड़ा कम रखेंगे, तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और इस लिस्ट के तीसरे नमर पे जो कीटना सक है, वो है, बायर का मुवेंटो एनरजी, इसमें जो टेकनिकल आता है, वो है, इमीडा करें, तो आपको 15 लिटर पानी की टंकी में 5-6 ml मुवेंटो एनरजी लेके इस्प्रे करना है, और एक बात कि जिन कीटना सक के बारे में मैंने आपको बताया, अगर इसका इस्प्रे आप सामके टाइम करेंगे, तो आपको ज्यादा वहतर रिजल्ट मिलेगा, और एक सबा कर सकते हैं, लेकिन वो डिपेंड करता है कि वो कीटना सक, वो टॉनिक या वो फंगिसाइड किस ग्रूप का है, इसलिए आप अपने नजदी की दुकानदार या फिर क्रिसी भी से सग्या से एक बार दिसकस करके, कन्फर्म होके, कॉंबिनेशन करेंगे, तो अच्छा होग झाल